Hello friends, welcome to Curious Center. दोस्तों, आपके लिए गुड न्यूज़ है कि यूपी ट्रिपल एस सी ने लेखपाल के लिए ऑफिशियल कट ऑफ घोषित कर दिया है। आप सभी को पता है कि 2021 में अगस्त में पीईटी एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था और उसके आधार पर लेखपाल का एग्ज़ाम होना था। तो बहुत दिनों से इंतज़ार था कि आखिर कितने मार्क्स पेट में हैं कि लेखपाल के एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आज के ही दिन देखिए आया हुआ है कट ऑफ। सबसे पहले हम लोग नोटिस पढ़ते हैं, उसके बाद हर कैटेगरी का कट ऑफ देखते हैं कि कितना मार्क्स चाहिए लेखपाल के एग्ज़ाम में बैठने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं मैं, यहाँ पर देखिए ये है विज्ञापन। इसमें बताया गया कि आठ हज़ार पचासी पद हैं, जिसके लिए तेरह लाख नब्बे हज़ार तीन सौ पाँच विद्यार्थियों ने आवेदन सबमिट किए थे। और दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि कुल पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुलाया जा रहा है जितना सीट है। तो इस हिसाब से दो लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ सड़सठ विद्यार्थियों को लेखपाल में बैठने की अनुमति दी जा रही है। दोस्तों, ये तो बात रही यहाँ पर कि कितने विद्यार्थी बैठेंगे। तो देख देख लीजिए आप, तेरह तेरह लाख लगभग लोग फॉर्म अप्लाई किए हुए थे, जिसमें से मात्र ढाई लाख लोगों को ही बैठने की अनुमति दी जा रही है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि आप लोग अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले आपको जनरल और ओबीसी कैटेगरी के अगर आप हैं आप हैं तो दो सौ रुपये, और अगर आप एस सी एस टी के हैं तो अस्सी रुपये शुल्क जमा करेंगे। उसके बाद आपका एडमिट कार्ड जनरेट होगा। दोस्तों, यह फीस जो है सबको सबमिट करना अनिवार्य है। एस सी एस टी के लिए अस्सी रुपये और जनरल ओबीसी के लिए दो सौ रुपये। ये तो बात रही एग्ज़ाम से रिलेटेड। अब आइए देखते हैं कि आखिर पेट में कितने मार्क्स चाहिए। तो देखिए यहाँ पर अनाउंस हुआ है कट ऑफ, आप लोग देख लीजिए सभी लोग, ये है कट ऑफ। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट भी मार सकते हैं। सबसे पहले हम लोग देखें तो जनरल कैटेगरी का जो है वो बासठ दशमलव नौ छः, यानी तिरसठ नंबर अगर आपका है तो आप जनरल कैटेगरी के लिए एलिजिबल हैं। एस सी का यहाँ पे दिया हुआ है इकसठ दशमलव आठ, जो कि बहुत हाई है। उसके बाद एस टी कैटेगरी और यहाँ पर ओ बी सी का ये है, और ये दोस्तों है EWS का। तो आप देख सकते हैं जनरल और EWS का इक्वल है, यानी कि जिस जिनके पास EWS का सर्टिफिकेट है इसमें कोई बेनिफिट नहीं मिला हुआ है। उसके बाद आप देख लीजिए ओबीसी का मैंने बता दिया है बासठ दशमलव नौ छः ही है, यानी जनरल और ओबीसी में कोई अंतर नहीं है, दोनों का कट ऑफ सेम है, जनरल ओबीसी और EWS। एससी का भी थोड़ा सा कम है और एसटी के लिए देखिए आप चौवालीस है। और यहाँ पर हॉरिजेंटल जो आरक्षण है उसके बारे में बताया गया है कि यानी स्वतंत्रता सेनानी आश्रित या जो फ्रीडम फाइटर थे उनसे संबंधित जो व्यक्ति हैं या जो उनके बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पर इतना कट ऑफ है। विकलांग जन के लिए देखिए इक्यावन है। महिलाओं के लिए देखिए सबसे ज़्यादा कट ऑफ है दोस्तों। आप जनरल कैटेगरी से तुलना करें और महिलाओं का देखें तो बहुत ज़्यादा है।
महिलाओं के लिए देखिए यहाँ पे इतना कट ऑफ है। उसके बाद दोस्तों भूतपूर्व सैनिकों के लिए पॉइंट नाइन वन है, जो कि बहुत कम है। तो दोस्तों ये रही कट ऑफ की बात। तो दोस्तों आप सभी लोग UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फीस सबमिट करिए और जब एडमिट कार्ड आएगा तब आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप फीस सबमिट नहीं करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड जनरेट नहीं होगा और आप नहीं डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों मैंने आपसे पहले ही कहा था कि अगर सिक्सटी प्लस है तब तभी आप लेखपाल की तैयारी करिए। और यहाँ पर देख लीजिए इकसठ बासठ नंबर ही कट ऑफ गई हुई है। तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर एकदम ऑथेंटिक और प्रूफ के साथ वीडियो प्रोवाइड किया जाता है और आप हमारे यूट्यूब चैनल Curious Center को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इत-, इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव अपडेट मिलेगा आपको सबसे पहले। सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। नमस्कार, जय हिंद।